है वोके टैंक सर तो आज के हमारी स्क्लास में हम बात कर रहे हैं एडवांस एक्षल में कस्टम फॉर्मेटिंग के बाद कंडीशनल फॉर्मेटिंग मतलब कि आपने जो फॉर्मेटिंग नॉमल यहां से करते हैं आपने सेलेक्ट किया और यहां पर अप्लाइब कोई मैं करते हैं तो कल्या कटलाई कि तो इससे कोई लेना दिना नहीं कि इसेमें क्या ताई पर इससे कोई अगड़ कोर को आप्लाई डाएं बट मुझेक फॉर्मेटिंग करना पी Belgian कि अदि इंवर्मेटिंग जो है कि साफ करने है कि तो कैसे करेंगे तो इसके लिए कंदिशनल फॉर्मेटिंग करेंगे तो आप जब बुक परते थे याद होगा तो जो चीज आपको इंपोर्टेंट लगती थी उसको हाइलाइटर्स आपको हाइलाइट करने के या फिर बहुत साथ आपके डॉक्ति करते हैं तो क्या करते हैं ओधिकर आप करेंगे तब आप आपके वाद मुझे आएगी आप मूटे रहें कि तो यहां पर सेम थी होता है कि डेटा में हम हाइलाइट कर दें ताकि जब डेटा को ओपन करें तो हमें वही दिखे जो यहां पर आपको वीज़वाई तो उसके लिए यूज करते हैं हम कंडिशनल फॉमेटिंग में यहां आपको दिख़ा होगा डेटा हमारे तो डी कॉल यहां पर देखिए आपको फिप्टी के जगा पर हमाल लीजिए मैं यहां कुछ भी राज हुआ हुआ है तो बेसिकली मुझे क्या करता है कि मेरे इस डेटा में जो सेल्स की क्वांटिटी है तो हमें बोला गया है कि पचास से उपर के क्वांटिटी पे ही हम नजल मारते है या उसको सिरियस नहीं लेते हैं चिंटु जी अलाव करने की ज़रूरत नहीं है आप बहुत आपकी आवाज और आए की तब अब अन्यूट करेंगे माइक का सेंबल है उस पर क्लिक किजिए अन्यूट हो जाएगा हलो तो यहां हमने कंदिशन फॉर्मट्टी में गया है और यहां से हम इसको कर सकते हैं तो हाइलाइट में कमने यहां पर गिट्टर डैल लिया और यहां पर 50-80 जो सेलेक्ट करना है हम सेलेक्ट करना है अब इसके भात यहां प्यार्पे सामने आता है कि आपको करना है आपको जो कर आ है कि अब हुद करना है ऑद्या से अपनी Shakti को कि कौने के वाher यहां आने के बार आप यहां से यहां से अपी फॉर्मेटिंग चाहिए कि इसे मुझे यहां पे pairs blue rule लेना चाहिए ऊक्रिवृ किया तो देखिए यहां पे आपका यहां पे लिप कोई ah कोई और कलर दो दिया एलो दो दिया तो ग्याटर दन फिटी जो है वह एलो प्रस से हाइलाइट और हाइलाइट हो गई नहीं साथ में इसको मैंटेन भी रखें जाए जैसे कल के डेट में अगर मालेजिए फुटी फाइब हो जाता है तो कलर अप्लाइब हो जाएगा और हुए तो के अप्लाइं नहीं करता है है हमें आपके conditions के एकवार्डिंग कलर को मेंटेन लगता है कि मतलब किसी कि नंबर से बरा और वी नंबर से बरी वैलू को आप यहां से हाइलाइट सब्सक्राइब किसी वैलू से छोटा और बिट्वीन तो वैलू की बीच में से मैं चाहता हूं कि यहां पचास से तो तीन चीज में आपको अताया इसमें आप अपना नंबर लाइब और टाइम डाल सकते इसमें आप टेक्स नहीं राव सकते हैं गयर गयर दन पूजा गयर दन भी ऐसा नहीं कर सकते हैं आप देट कैसे यहां पर देट दला हुआ है मैं चाहता हूं कि 30 मार्स के बार भार हम अगे टो पर जाते हैं और यहां ती श्लाइस मार्ट कर देए तो गया सर अगे इस नहीं से आप बिट्वीन लेस्ट आप कर सकते हैं हा लेकिन सर इस केस में यह नहीं कैश्ट करेगा ना मतलब नेक्स्ट यह आप डाल नहीं आप डाल सकते हैं मैं यह नहीं डाला तो प्रेंट यह अप्टमेटिक ले लिया अपना आपका अगर प्रिविएस या देक्स यह दा लिए अपनों है ठीक है इस नोट यह तो इसको डू सब के लिए होता है आप जह है यहां पे पूजा अब्सक्ति कोई भी सेल वैलू को अलग्जिक कर सकते है आप देटो टाइम हो हो या और टेक्स्ट कुछ भी रहला है आप कर सकते है एक पुजा को अट किया को अधा हुआ याप कुजा सिंग नहीं हुआ इस से आप की और गवा पूजां हुआ हुआ बड़ बॉजा पूजा सिंग नहीं हा अपर अरण कहीं कि में रेडा में पूझा पूझा जी बुछा तर से इन पर से बिसे उतार है आपके CTA देली और नियु डेली तो देली और नियु डेली एक ही है दर? हाँ सार उस केस में हम कंडिशनल फॉर्मेटिंग में जाएंगे और यहां टेक्स्ट दैट कंटेंड में आएंगे और यहां भी पुझास लेक्ता है ठीक है? विजा स्लेक्ट करिया हाँ में? हाँ सार यहां हमने पुझा स्लेक्ट करेंगे और यहां देखिया आपका हमने देखा देखा देखाएंगे और पुझा को भी और पुझासम को भी दोनों भारेट के आज़ेंगे तो हमने आज की डेट हाइलाइट कर दी है तो हमने क्या किया? इक्वल्ट में गया और यहां पर हमने आज के डेट माल इस आथाइस है तो आथाइस और यहां पर मार्च लिया देखिया थाइस मार्च यहां हाइलाइट हुझा है? अब इस में कोश्चन यहां पर आता है कि अथाइस मार्च हालाइट हुआ तो फिक्स रहे गाना हर भी हालाइट ही रहे है अब काथाइस ही है हम चाहते हैं कि यहां पर अपर इस मतलर कि अपने आपको बहाता जहीं सिस्टेम डेट की अपने आपको इंक्रीट है जैसे सिस्टम ने डेट चेंज हो तो तो उसके लिए हाइलाइट से रूज में यहां आप देखिए यह होता है टेट ऑपरिंग आपको एडेट ऑपरिंग अब जब जाते हैं तो यहां से स्टटे तुडे टुमॉरो यह आपके सिस्टर देट से प्रेक्टे रहे जैसे मैंने अगर तुडे कर दिया आज 28 की आएट देट हाइलेट है कर दिसको खौलूंगा तो यह अट्रमेटिक वे 29 होजाएगा पर फॉक्षों पर तीस होजाएगा इसी तरह से बाकी भी है आप है कि टुमॉरो इंद लास्ट तुमॉरो इंद गलकी रेट क्याल पिसरे बावज्गा इंद ग्समुरूंग थिजग श्रव पर फॉक्षों कर दिया जा गोल्चाइख विएज श्रूंगा इसप्र्मान आप अपने इस्साफसे स्टेश्च खरसे कि प्ळूंगा उटस्ट अग्ण कि अब इसमें आगे बात करते हैं कि इसी स्लेक्टेड एरिया में आपको अशा लगता है कोई नंबर मोर दन वान टाइम है तो दुब्लिकेट वैलु ने सकते हैं जो भी वैलु मोर दन वन टाइम होगी वह आपको हलाइट हो जाएगा कि मैं काउंट नंबर लिखना चाहता हूं और जैसे काउंट नंबर मोर दन टाइम होगा वह रख़ाई जैसे में वहां पर वन अगेल लिखोंगा तो आफेट डोन वन और एक और तीन जो भी होगी वह आयलाइट हो जाएगी जो भी नोगट आन वंटाइम होगी वापकर तो यह आपका क्या था दूब्लिकेंट पहले से लगी होई यहां आप जब से दीचे आते हैं तो यहां अब इस किया रूल में यहां होता है कियार फॉम स्लेक्टेट से और कियर फॉम इंटायर शीट अगरा अब तरह आपने सीखा और हाइलाइट से रूल में गेटर दन लेस दन बिट्वीन इक्वल टू टू टैक्ट अटेंट ऑगरिंग अद दूब्लिकेट वैलोग पो सीखा इस में डाउट नहीं लेकिन इए पूशना है यह रिया हायलाइट होता है वह अपना पेंट का एरिया कि कियुक्त करते समय है वह यूज कर सकते क्या वह क्योंकि सौट करते समय है और मेरा भी एक क्वेश्टन है यह संब लगाई आ जो ज्वी इस से लेटर देन पूरेट से और इस एकुल टू को कहते हैं पिंक से गर्डू तब मुझे रेट को उपर करना है मतलब ग्रेटर देन जितने भी है सारे को उपर लाना है और फिर जो लेसर देन है उनको नीचे लाना तो कैसे हो जिसे इंद आपक अपने आप द तो 70 वाले को आपने यहां पर और यहां से लेकि अब इसी के उपर आप चाहते हैं कि लेज देन 20 हैलाइट यह लेज देन 30 को चूच किया और यहां अलग लेकि अब आपस में क्या चाहते हैं रचाहिए मैं यह डिसाइव की जो यह ग्रीन हालाइट वाला जो है वह वह ऊपर आ जाए और पिंग वाला जो वापस क्वांटिटी ले लिए और यहां पी आपको यह किये लेना है अब बाकी जो होगा वह समझ को यहां पर दो चीज़ आपने सीखा एक तुस कलर भाई कंडिशन लगाई जासका है तुसके सॉर्टिंग है दूसरी कतेगरी है उस पर आते हैं तुसी कतेगरी यहां पर है नमबर डालेंगे हाइस लोगा हुलाएं तोप फाइब लिया और कर दिया तोप फाइब इसे तरह से यहां आपके सामने बॉर्टम फाइब है तो बॉर्टम फाइब तो भी इस तरह से हालाइट करें अधर यहां पर यहां एक कॉस्ट्वें संब्सक्राइब करता तो आपको एश्यवर्टम फॉर्म्मले को समझना होगा यह चीजी हम आपको अगली समस्चे मतरी तकी जो पर सेटाइल फॉर्मलाई क्लास हो उसको समझाएगा अब आज होती है अब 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 तो यहां जो है अब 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 स्लेक्टेड जो कॉलन है आपका उसका एक एवरेज है तो मुझे 52 से उपर की वैलो को क्या करना है तो यहां हम अब करेंगे अब कोस्टन यहां पर आता है कि आखिर हम ऐसा करिंगे आपके बास एक सेल्स का डेटा है समझे और सेल्स के डेटा में आपको जो है अच्छे सेल्स को शो करना है आप कोई benchmark है तो आपको ता लेकि कोई benchmark डिफाइं नौट तब क्या होमें एवरेज से उपर देंगे अब अब तो आपने आपको मेंटेन करेंगे तो अपना आवरेज चेंज करेंगे तो यहां आप उसका व्यूज कर सकते हैं तो टॉप बॉटम रूल्स में हमने टॉप टेन आइटम बॉटम टेन आइटम अब आवरेज को सीखा कुछ आउट इसमें हां सर मतलब डाउट नहीं है लेकिन कुछ नहीं कि मतलब यह जो पूरे सेल है सेल में जो भी अमांट लिकाए तो उसका आवरेज लेता है नो जो भी आपने कंडिशन में से पहले तो सेलेक्शन किया उसका आवरेज पूरे डेटा पर हमें क्या होता है ना कि यह बनाना मुस्किल होता है ना कि इसकी कंपेरिंग करना मुस्किल होता है पूरे डेटा में सब्सक्राइब करता है यह अपने आपको नहीं करता है कि अभी देखा रहेंगे तो बार में तो आगे आगे चला जाता है कुछ पीच्छे वह बैलों की साब सब्सक्राइब करेंगे तो और चोटा पहला और चोटा हो जाएगा इस लाइक दिश्टाइब अब इसी में हमारा कलर स्केल होता है करता है मतलब की रेड एलो और ग्रीन कर दिए जितना रेड है उतना लोवर जो जितना ग्रीन है वह उतना बड़ा है तो यह लगला कलर स्लेड है इसका यूज कर सकते हैं लेकिन आप चाहते कोई सब्सक्राइब आपको आइकन कर सकते हैं तो अभी मैंने आपको प्रहाया ओप्रहाया हाइलाइट शेल सून्स तॉप बट्म इतना वाफ्ट कलर स्केल इसका मतलब है कि जो बाहर जो चीज़े दी गई है ना वह हंडिल परसें सब कुछ नहीं है मतलब कि इसमें जैसे कि Gator Than They Click करूंगा तो你 से ब्राव तो 51 करेगा क्रेंगा करें डाट इक्वल्ट उना चाहिए ना बित्मीन होना चाहिए नाट बित्मीन होना चाहिए अ लेकिन उसको पढ़ने से पहले आपको चीज़े दी गई है उसको फॉर्टेंट फीचर है टाइम दीजिए इस पर और इसकी अच्छी से प्रैक्टिस कर लिजिए कल की क्लास में हम एड़ांस कंडिशनल फॉर्बेटिंग को पहेंगे अंपर प्रॉब्लम नहों आपको कि